Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ profit and loss के मोस्ट इंपॉर्टेंट छह क्वेश्चंस की सेट की, तो लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, एक वस्तु को ढाई सौ रुपये में बेचने से 25% का लाभ होता है, तो उसे हम कितने रुपए में बेचें कि हमें 20% की हानि हो। तो जैसे ही इस तरीके के सवाल आपके पास आए, आपको यहाँ पे करना क्या है, हम मान लेंगे कि हमने वस्तु को खरीदा है कितने में, तो सौ रुपए में। अगर हमने सौ रुपए में किसी वस्तु को खरीदा, उसके बाद आपको कह रहा है कि ढाई सौ रुपये में बेचने से पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है। अगर हम सौ में बेचें और हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट की प्रॉफिट हो, यानी हमने उसे बेचा कितने में, तो एक सौ पच्चीस में। अगर हम उसे बीस परसेंट हानि पे बेचना चाहे तो हम उसे कितने में बेचेंगे, तो माइनस ट्वेंटी परसेंट यानी एट्टी में। बट आपका सवाल कह रहा था कि हम ढाई सौ रुपये में बेचते हैं तब हमें एक सौ पच्चीस रुपये, ढाई सौ रुपये में बेचते हैं तब हमें पच्चीस प्रतिशत की लाभ होती है, और यहाँ पे हम देख रहे हैं एक सौ पच्चीस में बेच रहे हैं, यानी एक सौ पच्चीस जो है बराबर है ढाई सौ के, यानी मल्टीप्लाई बाई टू जो है वो आपका ढाई सौ है। तो हमसे पूछ रहा है बीस परसेंट हानि के बारे में, यानी एटी मल्टीप्लाई बाई टू, तो ये हमारा हो गया वन सिक्सटी रुपीज़। तो चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले सवाल की ओर। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पे नेक्स्ट सवाल आ चुका होगा, कह रहे किसी वस्तु को 20% हानि के बदले अगर हम उसे 15% के लाभ पर बेचें तो हमें 70 रुपए अधिक मिलते हैं, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। बिल्कुल पिछले सवाल की तरह हम मान लेंगे कि हमने वस्तु को खरीदा है कितने में, तो 100 में। अब अगर हम उस वस्तु को जैसा कि सवाल में दिया गया है 20% हानि पर बेचेंगे, यानी कितने में बेचेंगे, तो 80 यूनिट में। उसके बाद कह रहा है कि उसके बदले 15% का लाभ पर बेचने से 70 रुपये अधिक प्राप्त होते हैं, यानी 20% की हानि पे हम 80 में बेच रहे हैं तो 15% लाभ पे यानी 115 में हम बेच रहे हैं। आपका सवाल कह रहा है कि ऐसा करने से हमें 70 रुपये अधिक मिल रहे हैं, बट यहाँ पे हम देख रहे हैं तो हमें 35 यूनिट ही अधिक मिल रहे हैं, यानी कि आपका 35 यूनिट जो है बराबर है किसके, तो 70 रुपए के। तो हमसे पूछ रहा है क्रय मूल्य यानी 100 यूनिट के बारे में, तो 100 यूनिट इक्वल टू आपका हो जाएगा कितना, तो 200 रुपीज, यानी क्रय मूल्य है आपका 200 रुपए। नेक्स्ट सवाल है आपका, किसी व्यक्ति ने एक सामान खरीदकर उसे 10% की हानि पर बेच दिया, यदि उसने इसे 20% कम पर खरीदा होता एवं 55 रुपए अधिक पर बेचा होता तो उसे 40% का लाभ होता, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। बहुत ही सिंपल सवाल है, जैसा कि हम सारे सवालों में करते आ रहे हैं। हम मान लेंगे कि हमने वस्तु को खरीदा 100 यूनिट में। अब आपका कह रहा है कि हमने उसे 10% हानि पर बेच दिया है। अगर 100 यूनिट की वस्तु को हम 10% हानि पर बेचेंगे यानी 90 पर बेचेंगे।
पर अब आपको सेकेंड स्टेप इसका क्या कह रहा है कि उसने इसे 20 परसेंट कम पर अगर खरीदा होता, यानी अभी उसने खरीदा है 100 में, अगर उसने 20 परसेंट कम पे खरीदा होता यानी उसने उसे खरीदा होता 80 में और पचपन रुपए अधिक में बेचता तो उसे 40 प्रतिशत का लाभ होता। तो अगर 80 यूनिट की वस्तु हम खरीदे और उसे 40 परसेंट का लाभ पर बेचेंगे, यानी ये आपका कितने में बेचेंगे तो 112 में, 80 इंटू एक सौ चालीस डिवाइडेड बाई वन हंड्रेड इस तरीके से 112 में बेचेंगे। कह रहे हैं ऐसा करने में हमें पचपन रुपए अधिक में बेचने पड़े, बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमें 22 यूनिट अधिक में बेचने पड़ रहे हैं, यानी कि 22 यूनिट जो है वो आपका बराबर है पचपन रुपए के। तो 100 यूनिट, because हमसे क्रय मूल्य पूछ रहा है तो 100 यूनिट किसके बराबर होगा, तो 55 मल्टीप्लाई बाई 100 डिवाइडेड बाई 22, 11 फाइव ज़ा 55, ये 2 टाइम्स एंड यहाँ पे हमारा हो गया 50, यानी क्रय मूल्य है आपका ढाई सौ रुपये। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है आपका, यदि एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% की छूट दी जाती है तो दुकानदार को 20% लाभ होता है। अगर वह उसी वस्तु को 20% के छूट पे बेचे तो उसका प्रतिशत लाभ बताए। इस तरीके के सवाल में हम मान लेंगे कि हमने वस्तु का अंकित मूल्य रखा सौ रुपये। अगर हम सौ रुपये अंकित मूल्य रखते हैं और उसे दस परसेंट की छूट पे बेचते हैं, यानी हम उसे बेच रहे हैं कितने में, तो नब्बे में। जबकि अगर हम बीस परसेंट की छूट देते हैं तब हम उसे बेच रहे हैं कितने में, तो अस्सी में। कह रहे हैं ऐसा करने से हमें बीस परसेंट का लाभ होता है, तो हमसे पूछ रहा है कि उसका अगर हम बेच रहे हैं दस परसेंट की छूट पे तो हमें लाभ हो रहा है बीस प्रतिशत का, अगर हम उसी चीज को बीस प्रतिशत की छूट पे बेचे तो हमें कितने की लाभ होगा। हमने देखा कि यहाँ पे अगर हम देखें, अगर हमने बेचा है नब्बे में, यानी हमने उसे खरीदा होगा कितने में, तो बीस प्रतिशत लाभ है, तो नब्बे into one hundred divided by one twenty, तो ये हमारा हो गया फिफ्टीन टाइम्स टू टाइम्स, यानी कि सेवेंटी फाइव में। अगर हमने वस्तु को खरीदा है सेवेंटी फाइव में और हम उसे बेचना चाह रहे हैं अस्सी में, यानी कुल हमें पाँच रुपए की प्रॉफिट हो रही है। अगर परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे आपका हो जाएगा फाइव डिवाइडेड बाई क्रय मूल्य, यानी seventy five multiply by one hundred, ये हमारा हो गया फिफ्टीन टाइम्स एंड यहाँ पे फिफ्टी, सॉरी यहाँ पे हमारा हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइडेड बाई थ्री, यानी twenty divided by three percent, तो six and two by three percent profit होगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है आपका, एक गाय को सात सौ साठ रुपये में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना पाँच सौ चालीस रुपये में बेचने से हानि होती है, तो उसका क्रय मूल्य ज्ञात करें। बहुत ही सिंपल सवाल है, जैसे ही इस तरीके के सवाल आए आपसे पूछे क्रय मूल्य ज्ञात करें और आप देख रहे हैं कि सात सौ साठ में बेचने से उतना ही लाभ जितना कि किस 540 में बेचने से हानि होती है। तो सिंपली हम क्या करते हैं, दोनों जो विक्रय मूल्य दिया गया है दोनों को ऐड कर दिए और इसे टू से डिवाइड, तो ये हमारा ओवरऑल हो गया कितना, तो 1300 डिवाइडेड बाई टू यानी साढ़े छः सौ रुपये इसका क्रय मूल्य होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि दो बैल में से प्रत्येक को पैंतालीस सौ पचहत्तर रुपये में बेचा गया हो तथा एक पर पंद्रह परसेंट की लाभ और दूसरे पर पंद्रह परसेंट की हानि हो तो प्रतिशत हानि क्या होगी। बहुत ही सिंपल है, जैसे ही इस तरीके का सवाल आए हमें करना क्या है, यहाँ पे आपको एक चीज नोटिस करना है, ये जो है आपका पंद्रह परसेंट लाभ दूसरे पर पंद्रह परसेंट हानि है, तो एक हम लिखेंगे प्लस फिफ्टीन, माइनस है because पंद्रह परसेंट की हानि है तो minus fifteen, plus minus minus, यहाँ पे इसके फॉर्मूले में आपको बता दूंगी डिवाइड मल्टीप्लाई बाई इस तरीके से, प्लस फिफ्टीन से माइनस फिफ्टीन कैंसिल हो गया तो ये हमारा आ गया कितना, तो minus two point two five percent यानी two point two five percent की हानि होगी। जैसे ही इस तरीके का सवाल आए आपको सिंपली एक चीज याद रखना है, वो आपका होता क्या है, इसके लिए आपको एक फॉर्मूले होती है A plus B plus A into B divided by one hundred. जैसे ही एक ही दो की सेम रेंज हो बेचने की और एक को लाभ या एक को दोनों को लाभ या दोनों को हानि में बेचा जाए तो हम इस फॉर्मूले के यूज़ करेंगे। तो एक था आपका पंद्रह परसेंट प्रॉफिट, तो ये आपका प्लस फिफ्टीन हमने दिया, पंद्रह परसेंट की लॉस थी तो माइनस फिफ्टीन, उसके बाद दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, इस तरीके से हमारा आ गया दो दशमलव दो पाँच प्रतिशत की हानि। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी हमारी ये वीडियो, ये आप हमें लाइक कमेंट एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करके जरूर बताइएगा। Then bye and thanks for watching this video.